तो चलिए शुरुआत करते हैं Life On Mars episode 15 की। जैसा कि आपने पिछले एपिसोड में देखा था कि जब हांतेजू की आंखें खुलती है तो फिर वो हॉस्पिटल के बेड पे लेटा हुआ होता है। फिर वो धीरे धीरे करके अपने बेड से उठता है और अपने वार्ड का डोर ओपन करता है। डोर ओपन होने के बाद वो देख रहा होता है कि वहाँ पर एक लेडी खड़ी होती है और वो हांतेजू की मॉम होती है। हांतेजू की मॉम उसे देखकर बहुत ज़्यादा शौक में होती है। फिर वो वहाँ पर डॉक्टर को बुलाने के लिए चली जाती है। कुछ ही मिनट बाद वहाँ पर डॉक्टर नर्सेज आते हैं। फिर वो हांतेजू को बेड पर लेटाते हैं। डॉक्टर हांतेजू से बोल रहे होते हैं कि फाइनली मैं तुम्हें फेस टू फेस हेलो बोल पा रहा हूँ। मैं तुम्हारा प्राइमरी फिजिशियन हूँ, मेरा नाम है जांग वोनजे। हांतेजू याद कर रहा होता है कि उसने पहले भी जांग वोनजे को देखा होता है। फिर वो उनसे कह रहा होता है कि तुम ही थे जो मुझे बुला रहे थे। इसके बाद वहाँ पर एक और पर्सन आते हैं तो फिर डॉक्टर जांग वंजे बोल रहे होते हैं कि ये तुम्हारे डॉक्टर जिन्होंने सर्जरी की है तुम्हारी। हानतेजू उस डॉक्टर की ओर देखता है और वो होते हैं चीफ आन मिनसिक। मिनसिक कह रहा होता है कि सर्जरी बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट थी, लेकिन तुमने ढंग से इंड्योर किया है उसे और कॉन्ग्रेचुलेशन कि तुम वापस आ गए हो अब। ये कहकर वो सब वहाँ से चले जाते हैं। अगले दिन हान तेजू अपने वार्ड से बाहर निकलता है और वो हॉस्पिटल में टीवी देख रहा होता है। टीवी पे 2018 की न्यूज़ आ रही होती है। उसी टाइम वहाँ पर एक लड़की आती है और वो हान तेजू का नाम पुकार रही होती है। हान तेजू पीछे मुड़ता है और वो लड़की होती है सेयुन। सेयुन हान तेजू को देखकर उसके पास जाकर उसे हक करती है और उसे thank you बोल रही होती है। इसके बाद दोनों बाहर जाते हैं और एक साथ बैठे होते हैं। हान तेजू सेयुन को सॉरी बोल रहा होता है। सेयुन कह रही होती है कि तुम क्यों सॉरी बोल रहे हो, सॉरी तो मुझे बोलना चाहिए क्योंकि तुम मेरी वजह से इंजर्ड हुए हो। हान तेजू पूछना चाहता है कि उस दिन क्या हुआ था। सेयुन उसे बता रही होती है कि मुझे ऑफिसर चो ने बचा लिया था उस दिन। हान तेजू पूछ रहा होता है कि किम मिन सुक का क्या हुआ है। सेयुन बता रही होती है कि पुलिस फोर्स इन्वेस्टिगेट कर रही है लेकिन हमें भी कोई सिंगल क्लू नहीं मिला है। फिर हान तेजू बोल रहा होता है कि अगर तुम्हें मेरी हेल्प चाहिए हो तो फिर तुम मुझे बता देना। सेउन उसके जवाब में बोल रही होती है कि तुम्हें सिर्फ जागे हुए एक ही दिन हुआ है तो फिर तुम ज़्यादा फोर्स मत करो अपने आप को और किम मिन सुक को हम जरूर अरेस्ट कर लेंगे। वैसे तुम्हें कैसा लग रहा है कि तुम दोबारा जिंदा हो गए हो? हान तेजू कह रहा होता है कि मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं बहुत ही लंबे ड्रीम से जागा हूँ। सेउन मुस्कुराकर बोल रही होती है कि अगर तुम ड्रीम में थे तो फिर ऐसा लग रहा है कि वो ड्रीम काफी अच्छा था। फिर वहाँ पर नर्स पहुंच जाती है और हान तेजू को बुला रही होती है चेकअप के लिए और हान तेजू वहाँ से चला जाता है। कुछ दिन बाद हान तेजू को हॉस्पिटल से डिस्चार्ज कर दिया जाता है। जब वो अपना सारा सामान पैक करके बाहर जा रहा होता है वार्ड के, तभी वो वार्ड के बाहर रुकता है और देखता है कि उसके डोर पर लिखा होता है रूम नंबर 5355 और डॉक्टर जांग वोनजे। ये देखकर हान तेजू को याद आता है कि जब ड्रीम में उसे सियोल से बार बार कॉल आ रहा होता है तो फिर जो उसका फोन नंबर होता है उसके आखिरी के चार डिजिट भी होते हैं 5355। हान तेजू फिर उसे इग्नोर करता है और अपनी मॉम के साथ वहाँ से चला जाता है। थोड़ी देर में वो घर पहुंच जाते हैं। फिर जो उसकी मॉम होती है वो सामान रखने में हेल्प कर रही होती है। हान तेजू की मॉम उससे बोल रही होती है कि जब तुम्हारा आउट पेशेंट का ट्रीटमेंट खत्म हो जाए क्यों ना तुम मेरे साथ घर पर चलो रेस्ट करने के लिए, वहाँ पर तुम्हारी आंट भी तुम्हें मिस कर रही है। हान तेजू कह रहा होता है कि हाँ मैं इस बारे में सोचूंगा। ये बोलने के बाद वो अपने डेस्क पर रखे हुए कैलेंडर को देखता है और उस पर एक डेट मार्क होती है। फिर वो अपनी मॉम से बोल रहा होता है कि मुझे माफ़ कर दो कि मैं अपने फादर की डेथ एनिवर्सरी पर नहीं आ पाया। मॉम बोल रही होती है कि कोई बात नहीं अगर तुम नहीं आ पाए। फिर हान तेजू वो अपना सर्कुलर बॉक्स देख रहा होता है, उसके अंदर वो बेसबॉल की बॉल होती है संग डोंगयोल के ऑटोग्राफ की। बॉल को देखने के बाद वो अपनी मॉम से पूछ रहा होता है क्या हम कभी इन संग में रहे हैं। हान तेजू की मॉम बोल रही होती है कि हम वहाँ पर रहे हैं लेकिन उस टाइम पर तुम बहुत ज़्यादा छोटे थे तो मुझे भी याद नहीं है। फिर हान जो अपनी मॉम से बोल रहा होता है कि मेरे ड्रीम में मैं इंसंग में था और उसी ड्रीम में मैंने ये देखा कि जो मेरे फादर थे वो उतने ग्रेट पर्सन नहीं थे जितना मैं सोचता था।
क्या वाकई
मेरे फादर सऊदी अरेबिया में मारे गए थे। हानतेजू की मॉम कह रही होती है कि मुझे डिटेल नहीं पता है, लेकिन पुलिस ऑफिसर आया तो उन्होंने भी बताया था कि तुम्हारे फादर की मौत गन शॉट से हुई थी। मुझे पता है कि तुम्हारे फादर उतने ग्रेट पर्सन नहीं है जितना कि तुम सोचते थे, लेकिन एज अ फादर वो तुम्हारे लिए ग्रेट फादर थे। मुझे माफ कर दो, मुझे ये बात तुम्हें पहले बता देनी चाहिए थी। और ये कहकर वो रोने लग जाती है। हानतेजू अपनी मॉम के पास जाता है और उन्हें हक करके उन्हें चुप कराता है। अगली सुबह हानतेजू रेडी होकर इंसंग पुलिस स्टेशन में पहुंच जाता है। स्टेशन के अंदर पहुंचकर उसे नामशिक, डोंगचल और योंकी दिखाई दे रहे होते हैं। तभी वहां पर एक ऑफिसर आता है और उसे पूछ रहा होता है कि क्या हेल्प कर सकता हूँ मैं आपकी। फिर हानतेजू ध्यान से देखता है कि वहां पर डोंगचल, योंकी और नामशिक नहीं होते हैं। हानतेजू उस ऑफिसर से बात करता है। फिर वो ऑफिसर हानतेजू को अपने साथ लेकर जा रहा होता है और कह रहा होता है कि तुम उस केस के बारे में कैसे याद है, इस केस के बारे में मैंने अपने सीनियर से सुना था, यहाँ तक कि उन्हें भी ढंग से याद नहीं है। ये बोलकर वो हानतेजू को रेफरल रूम तक लेकर जाता है और बोल रहा होता है कि यहाँ पर तुम्हें 1990 तक के जितने भी केसेस हैं वो सारे मिल जाएंगे। हानतेजू अंदर जाता है और वहाँ पर सारी फाइल चेक कर रहा होता है, तभी उसे एक फाइल मिल जाती है। वो फाइल होती है 1988 इंसंग सीरियल मर्डर केस की। हानतेजू फाइल ओपन करता है और उसके अंदर उसे गो युनसुक की फोटो मिलती है और साथ ही में उसके फादर हान चुंगो की भी, और साथ ही में एक न्यूज़पेपर का आर्टिकल मिलता है कि युनसुक की मौत हो गई होती है और उसके लिए जो चीफ की मौत है उन्हें अवार्ड मिला होता है। ये सब देखकर हानतेजू शौक में होता है और कह रहा होता है कि जो भी मैंने ड्रीम में देखा है वो वाकई में सच में हुआ था। फिर हानतेजू एक चिट पे कुछ नाम लिखता है और पुलिस ऑफिसर के पास जाता है वो चिट लेकर और कह रहा होता है कि आप ढूंढ सकते हैं चार लोगों को यहाँ पर काम करते थे 1988 में। उस चिट पे नाम होते हैं डोंगचुल, यूना, योंकी और नामशिक के। ऑफिसर अपने डाटाबेस में चेक करता है और उसे कोई भी इनका रिकॉर्ड नहीं मिलता है। ऑफिसर कह रहा होता है कि मुझे और भी डीप जाना होगा, लेकिन मैं श्योर नहीं कह सकता कि तुम्हें ये चारों मिल ही जाएंगे। ये सुनकर हानतेजू जा रहा होता है, तभी वो देखता है कि स्टेशन के टीवी पे एक न्यूज आ रही होती है कि आज सुबह एक लड़की की लाश मिली है और वो भी शायद मैनिक्योर सीरियल मर्डर केस से रिलेटेड है। न्यूज देखने के बाद हानतेजू प्रोसिक्यूटर के हेडक्वार्टर जाता है और वो देखता है कि वहां पर बहुत सारे रिपोर्टर होते हैं जिन्होंने घेर रखा होता है सेउन को। कुछ प्रोसिक्यूटर उन सबको दूर करते हैं और सेउन वहां से निकल जाते हैं। फिर वो देख रही होती है कि उसके सामने हानतेजू खड़ा होता है। हानतेजू सेउन के साथ उसके ऑफिस में जाता है और वो सेउन से पूछ रहा होता है कि ये सब किम मिन-सुक ने किया है। सेउन बता रही होती है कि मैं श्योर तो नहीं हूँ, लेकिन मुझे लगता है कि ये उसने ही किया है। फिर सेउन हानतेजू को एक सीसीटीवी फुटेज दिखा रही होती है एक स्टोर की, और वो स्टोर विक्टिम के घर के पास होता है और स्टोर के अंदर बैठा होता है किम मिन-सुक, और साथ ही में वो हानतेजू को कुछ क्राइम सीन की फोटोज भी दिखाती है और उससे बोल रही होती है क्या तुम्हें याद है कि मैंने आखिरी बार तुम्हें क्या मैसेज भेजा था। हानतेजू याद करने की कोशिश कर रहा होता है, तभी सेउन उसे बता देती है कि मुझे लगता है कि किम मिन-सुक का कोई अकम्प्लिश है, वो हमेशा से हमसे एक कदम आगे रहा है और मुझे लगता है कि जिस पर्सन ने तुम्हें शूट किया है वही उसका साथी है। क्या तुमने बाय चांस उसका चेहरा देखा था? हानतेजू बोल रहा होता है कि मैं उसका चेहरा नहीं देख पाया, लेकिन जो उसने मेरी तरफ गन पॉइंट की थी उसका जो बैरल था वो बहुत लंबा था, वो एक ओल्ड स्टाइल की रिवॉल्वर थी।
ये
सुनकर सेउन बोल रही होती है कहीं उसका साथी कोई ऑफिसर तो नहीं है। हानतेजू बोलता है कि हाँ ऐसा हो सकता है। तभी वहां पर एक ऑफिसर आता है और वो सेउन को बता रहा होता है कि हमें वो जगह मिल गई है जहाँ पर किम मिन-सुक छिपा हुआ है। ये सुनने के बाद वो दोनों ऑफिसर के साथ उसी जगह पर जाते हैं जहाँ पर किम मिन-सुक छुपा हुआ होता है। उस घर में पहुंच के वो देख रहे होते हैं कि वहां पर कोई भी नहीं होता। हानतेजू एक रूम के अंदर जाता है, वहां पर उसे दीवार पर एक फोटो लगी हुई मिलती है जिसमें कि किम मिन-सुक अपने ब्रदर और अपनी सिस्टर के साथ होता है। फिर वो नीचे की ओर देखता है और वहां पर उसे कुछ मेकअप का सामान मिलता है। हानतेजू बोल रहा होता है कि शायद किम मिन-सुक यहाँ पर काफी लंबे टाइम से रह रहा था। सेन पूछ होती है कि तुम्हें क्या लगता है कि वो यहाँ से चला गया है अब? हानतेजू मना करता है।
तभी ऑफिसर बता रहा होता है कि आखिरी बार किम मिन को एक कैमरे पर रिकॉर्ड किया गया है, वो भी दस बज के पच्चीस मिनट पे। हान तेजू और भी कई चीजें चेक कर रहा होता है, तभी उसे वहाँ पर एक पेन कलर का पैकेट मिलता है। उसी टाइम उन्हें गन शॉट की आवाज आती है और वो दोनों भागकर बाहर जाते हैं। बाहर पहुंचकर सेउन के पास एक ऑफिसर का कॉल आता है और उसे बता रहा होता है कि यहीं पास के एक स्टोर के पास किम मिन को देखा गया है। सेउन कॉल करती है और वो हान तेजू के साथ उस स्टोर के पास पहुंच जाती है। वहां पर एक ऑफिसर होता है और उसे बता रहा होता है कि जो ऑफिसर जो की टीम है वो किम मिन का पीछा कर रही है। सेउन हान तेजू से बोल रही होती है कि तुम यहीं पर रुको, तुम अपनी बेस्ट स्टेट में नहीं हो, और ये कहकर वो ऑफिसर के साथ वहां से चली जाती है। हान तेजू उसकी बात नहीं मानता और वो भी उसके पीछे चला जाता है। हान तेजू भागते हुए गली में पहुंच जाता है, तभी उसे वहां से एक पर्सन दिखाई देता है भागता हुआ। वो उस पर्सन को जाके रोकता है और वो देख रहा होता है कि वो पर्सन होता है किम मिन सोक। हान तेजू किम मिन को नहीं पकड़ पाता, इस वजह से किम मिन वहां से भाग जाता। भागते भागते वो दोनों मेन रोड पे पहुंच जाते हैं। तभी एक कार आ रही होती है हान तेजू की तरफ। हान तेजू कार से बचने के लिए दूसरी साइड कूद जाता है। फिर वो कार एक जगह पर रुकती है और किम मिन उस कार में बैठकर चला जाता है। इसके बाद ऑफिसर की टीम भी वहां पर पहुंच जाती है। हान तेजू ने उस कार का नंबर प्लेट याद कर लिया होता है, फिर वो ऑफिसर को बता देता है। अगली सुबह तक उन ऑफिसर को वो कार मिल जाती है एक घर के बाहर, लेकिन उसमें किम मिन नहीं होता है। हान तेजू सेउन के साथ प्रोसिक्यूटर ऑफिस में होता है और वहाँ पर कुछ ऑफिसर भी होते हैं। तभी एक ऑफिसर के पास कॉल आता है फॉरेंसिक टीम से। बात करने के बाद ऑफिसर सेउन को बता रहा होता है कि हमें मर्डर सीन पे जो डीएनए मिला है वो किम मिन सुक का ही है और क्राइम मेथड भी बिल्कुल सेम है। सेउन कह रही होती है कि ऐसा कैसे हो सकता है कि इस बार किम मिन सुक ने एविडेंस छोड़ा है। हान तेजू एक बोर्ड की ओर देखकर बोल रहा होता है कि अब पूरे आठ विक्टिम्स हैं। सेउन मना करती है और बता रही होती है कि टोटल नौ विक्टिम है, हमें दो दिन पहले एक लड़की की लाश मिली है। उस लड़की का मर्डर हुआ है नौ दिन पहले और उसका नाम है शिन मे जिन। धीरे धीरे करके जो मिनसोक के मेथड है वो और भी ज्यादा वॉलेंट होते जा रहे हैं। ये कहकर वो हान तेजू को मे जिन की फोटो दिखा रही होती है और साथ ही बता रही होती है कि एक स्टोर में काम करती थी। किम मिनसोक ज्यादातर क्लोरोफॉर्म यूज करता है और उन्हीं वुमन को टारगेट करता है जो कि अकेले रहती हैं। लेकिन अभी जो तुम दो विक्टिम देख रहे हो उन दोनों को मारने का तरीका काफी अलग है। हान तेजू कह रहा होता है कि वो ऐसे ही अपने मर्डर करने का तरीका चेंज नहीं कर सकता है। फिर वो देखता है कि वहीं पर एक एविडेंस का बॉक्स रखा होता है, तो फिर वो उसे डेस्क पे पलट देता है। सारे एविडेंस को देखने के बाद उसे वहां पर एक और पेन कलर का पैकेट मिलता है और उसे देखते हुए बोल रहा होता है कि मुझे पता है कि उसने अपना तरीका क्यों चेंज किया है। हमें किम मिन सुक की बॉडी में से आर्सेनिक और लेड मिले थे जो कि नॉर्मल ह्यूमन बॉडी के मुकाबले बहुत ज्यादा थे। लेड और आर्सेनिक की वजह से उसे ब्रेन डैमेज हुआ है, इनकी वजह से उसे पैरालिसिस और शायद डिजीनेस का सामना करना पड़ता है और साथ ही में मेंटल स्टॉर्म का भी। किम मिन सुक अभी एक हैवी मेटल पॉइजनिंग से सफर कर रहा है। ये सुनते ही सेउन अपने सारे ऑफिसर से बोल रही होती है कि हम दोबारा से ये सारे केस रीस्टार्ट करेंगे, कोई भी डिटेल मिस नहीं होनी चाहिए। अगर हम इस बार किम मिन सुक अरेस्ट नहीं कर पाए तो फिर हम सारे रेजिग्नेशन लेटर दे देंगे। वो सारे ऑफिसर बात मानते और काम पे लग जाते हैं। रात को हान तेजू विक्टिम के घर पे जाता है जहाँ पर उसकी डेड बॉडी मिली होती है। वो वहाँ पर डिटेल चेक कर रहा था तभी उसे वहाँ पर डोंगचोल, योंकी और नामचुन दिखाई देने लग जाते हैं। वो तीनों हान तेजू से बात करते हैं और बाहर चले जाते हैं। हान तेजू भी बाहर जाता है और देखता है कि वहाँ पर कोई भी नहीं होता है। ये सब हान तेजू का वहम होता है। इसके बाद हान तेजू पास ही के स्टोर में जाता है जहाँ पर आखिरी बार किम मिन सुक को देखा गया होता है। स्टोर में बैठ के हान तेजू बोल रहा होता है कि किम मिन सुक आखिरी विक्टिम को देख रहा था जिसका नाम था ओ युन सुक। नजर रखने के बाद उसका पीछा करता है घर तक। घर में घुसकर वो ओ युन सुक को मार देता है, फिर वो उसके ऊपर मेकअप करता है। कुछ देर बाद हान तेजू वापस लौट जाता है ऑफिस में। वहाँ पर सारे लोग काम कर रहे होते हैं। फिर एक ऑफिसर आता है और वो सेउन को बता रहा होता है कि मैंने ओ युन सुक की ट्रांजेक्शन हिस्ट्री निकाली है। जिस स्टोर से आखिरी बार किम मिनसुक को जाते हुए देखा गया था, उसकी टाइमिंग थी ग्यारह बजकर बत्तीस मिनट। लेकिन ओ यूनसुक ने हॉस्पिटल के पास एक रेस्टोरेंट में डिनर किया था। जिस टाइम पर किम मिन सुक था उस टाइम पर वो स्टोर में नहीं थी। सेउन पूछ रही होती है कि इसका क्या मतलब है। हानतेजू कह रहा होता है कि इसका मतलब ये है कि किम मिन सुक ओ यूनसुक के पीछे नहीं गया था उस टाइम पर। किम मिन सुक ने ऑलरेडी डिसाइड कर लिया था कि वो ओ यूनसुक को अपना टारगेट बनाएगा, इस वजह से वो दूसरे टारगेट को ढूंढ रहा था। सेउन पूछ रही होती है कि वो लड़की कौन है जिस पे कि किम मिन सुक नजर रख रहा था। तभी ऑफिसर उसे एक फोटो देता है जिसमें कि उस लड़की की शक्ल साफ दिखाई नहीं दे रही होती। जिस लड़की की फोटो सेउन के पास होती है वो अपने घर पे पहुंच जाती है और उसका पीछा कर रहा होता है मिनसुक, और वो भी चुपके से उस लड़की के घर में घुस जाता है। इधर सेउन अपने सारे ऑफिसर से बोल रही होती है कि शायद मिनसुक अभी भी वहीं कहीं छुपा है जहाँ पर वो स्टोर है, इस वजह से तुम एक टीम बुलाओ और हम सब मिलकर वहीं पर ढूंढेंगे उसे। ऑफिसर ऑर्डर फॉलो करते हैं और वहां से चले जाते हैं। हानतेजू बोल रहा होता है कि जो मिनसुक की ऐसी हालत हुई है वो उसके ट्रॉमेटिक इंसिडेंट की वजह से हुई है। जब मिनसुक के फादर ड्रिंक करके उसकी बहन को मार देते थे, शायद उस टाइम पर वो मिनसुक को भी पीटा करते थे, लेकिन उस टाइम पर उसने कोई भी गुस्सा शो नहीं किया अपने फादर को। शायद ये सब रिलेटेड उसकी बहन क्योंगरान से। ये कहने के बाद वो दोनों भी वहां से चले जाते हैं। इधर मिनसुक उसी लड़की के घर के अंदर होता है। इसी तरीके से वो उसे बेड पर लेटाता है और उसके हाथ पर बांध देता है, फिर वो उसका मेकअप कर रहा होता है। दूसरी ओर ऑफिसर की टीम उसी एरिया में पहुंच गई होती है जहां पर वो स्टोर होता है और वहां पर वो उस लड़की के बारे में पूछताछ कर रहे होते हैं। इधर मिनसुक के सर में पेन स्टार्ट हो गया होता है, तभी वो एक छोटा सा डंबल लेता है उस लड़की के सर में मार देता है। हानतेजू सेन भी वहां पर पहुंच गए होते हैं और वो दोनों अलग अलग होकर ढूंढ रहे होते हैं। सेन एक लेडी के पास जाती है, उसे उस लड़की की फोटो दिखाकर पूछ होती है क्या आपने इसे देखा है। वो लेडी बता रही होती है कि ये लड़की पास ही में एक रेड ब्रिक का घर है, वहीं पर रहती है। ये सुनकर सेउन भागकर उसी एली में जाती है जहाँ पर वो ब्रिक का घर होता है। तभी वहां पर हानतेजू पहुंच जाता है। फिर वो दोनों घर के अंदर एंटर होते हैं और सेकंड फ्लोर पे जाते हैं। हानतेजू घर का डोर ओपन करता है और वो देखता है कि उस घर के अंदर उस लड़की की बेड पर बॉडी पड़ी होती है और उसके सर से खून निकल रहा होता है। हानतेजू उसकी बॉडी चेक करता है और उसे उनको बता रहा होता है कि अभी भी जिंदा है। ये सुनते ही सेउन एम्बुलेंस को कॉल करने लग जाती है। हानतेजू कह रहा होता है कि किम मिनसुक यहाँ से कहीं दूर नहीं गया होगा, मैं उसका पीछा करने के लिए जा रहा हूँ। ये बोलकर वो बाहर चला जाता है और वहां पर उसे कुछ खून के निशान मिलते हैं। उनका पीछा करते हुए मिनसुक के पास पहुंच जाता है और उसे पकड़ने में कामयाब हो जाता है। वो उसे अरेस्ट करते हैं और स्टेशन लेकर जाते हैं। वहां पर वो कस्टडी में होता है। ऑफिसर मिनसुक से पूछताछ कर रहे होते हैं लेकिन वो कोई भी जवाब नहीं दे रहा होता। ऑफिसर परेशान होकर सेउन के पास जाता है। सेउन पूछ होते हैं क्या उसने कोई जवाब दिया है। ऑफिसर मना कर देता है। तभी हानतेजू बोल रहा होता है कि एक बार मैं ट्राई करना चाहता हूँ। हानतेजू फिर कस्टडी रूम में जाता है। वहां पर उसे देखकर मिनसुक बोल रहा होता है कि कांग्रेस तुम हॉस्पिटल से डिस्चार्ज हो गए हो, जैसे तुम्हारा एक्सप्रेशन है मुझे लग रहा है कि तुम्हें याद आ गया कि मैं कौन हूँ। हानतेजू हाँ कहता है। फिर वो मिनसुक के सामने एक फाइल रखता है और कह रहा होता है कि तुमने इन सारी लड़कियों को मारा तो फिर तुम डेथ पेनल्टी को अवॉइड नहीं कर पाओगे। अगर तुम मुझे बता दो कि तुम्हारा साथी कौन है तो फिर शायद मैं तुम्हारी हेल्प करूँ डेथ पेनल्टी को अवॉइड करने में। उस पर्सन के पास 38 कैलिबर की गन है और उसने शायद कई सारे एविडेंस बिगाड़ दिए हैं, तो फिर शायद वो पुलिस फोर्स का हिस्सा है। मैं तुम्हें पहले ही दो बार बचा चुका हूँ और उसके लिए मुझे काफी ज्यादा रिस्क लेना पड़ा है। मिनसुक कह रहा होता है कि तुम उस पर्सन को नहीं पकड़ पाओगे क्योंकि वो पर्सन इस वर्ल्ड में एग्जिस्ट नहीं करता। हानतेजू ये सुनते ही रूम से बाहर चला जाता है। फिर सेउन भी बाहर आती है और उससे बोल रहा होता है कि मुझे कुछ चेक करना है। हानतेजू ऑफिस में जाता है और वहां पर कोई डिटेल चेक कर रहा होता है। उसमें एक नाम होता है किम मिनसुक, यानी कि मिनसुक के ब्रदर का। वो उसकी डिटेल चेक करता है, उसमें लिखा आ रहा होता है कि उसकी डेथ हो गई थी 1988 में। फिर वो पर्सनल डिटेल भी चेक कर रहा होता है और ऑफिसर से बोल रहा होता है क्या तुम हानबोक वेलफेयर सेंटर के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन निकाल सकते हो। ऑफिसर हाँ कहता है और वो इन्फॉर्मेशन निकाल रहा होता है। सेउन पूछ होती है कि तुम क्या ढूंढ रहे हो। हानतेजू कुछ भी जवाब नहीं देता है।
इंफॉर्मेशन निकल जाने के बाद सेउन कह रही होती है कि ये तो मिनसुक का बड़ा भाई युनसुक है। हानतेजू बता रहा होता है कि युनसुक ने 1988 में एज अ कॉप भी काम करा है और शायद वो ही मिनसुक का साथी है, लेकिन रिकॉर्ड में ऐसा बताया जा रहा है कि उसकी डेथ हो चुकी है। 1988 में युनसुक ने डायरेक्टर पार्क को मारने की कोशिश करी थी, जो कि हानबुक सेंटर के डायरेक्टर थे। उस टाइम पर डायरेक्टर पार्क बच गए थे, लेकिन 2008 में उनकी मौत हो गई और उन्हें गोली मारकर मारा गया है। और जो गोली मिली थी वो 38 कैलिबर की थी और साथ ही में वहाँ पर थियोफिलिन भी मिला है और ये अस्थमा इनहेलर में यूज किया जाता है। युनसुक को अस्थमा था, वो मरा नहीं, वो आज भी जिंदा है। फिर वहाँ पर एक ऑफिसर आता है, उन्हें बता रहा होता है कि हमने उस कार की डिटेल निकाल ली जिससे कि मिनसुक भागा था। उस कार के ओनर का नाम है ली वॉन हो और वो आन्यांग में रहता है। लेकिन एक महीने पहले इस कार को स्क्रैप कर दिया गया था और उस कार के अंदर में एक इनहेलर भी मिला था। हानतेजू पूछ रहा होता है कि वो जंक यार्ड कहाँ पर है जहाँ पर इस कार को डिस्कार्ड किया गया है। ऑफिसर उसे एड्रेस बताता है। फिर अगले दिन सेउन और हानतेजू अपनी टीम के साथ उस जंक यार्ड में पहुंच जाते हैं। फिर वो जंक यार्ड के ओनर से बात कर रहे होते हैं, तभी हानतेजू देखता है कि डेस्क पर एक इनहेलर का पैकेट पड़ा होता है। वो बॉस से पूछ रहा होता है कि ये किसका है। वो बॉस बता रहा होता है कि ये मिस्टर किम का है। हानतेजू पूछ रहा होता है कि मिस्टर किम कहाँ पर मिलेंगे। फिर बॉस बता रहा होता है कि वो दूसरी साइड है। हानतेजू जंक यार्ड की दूसरी साइड जाता है और वहाँ पर उसे देखकर एक पर्सन भागने लग जाता है। हानतेजू उस पर्सन का पीछा कर रहा होता है, तभी अचानक से वो पर्सन पीछे मुड़ता है और वो हानतेजू के ऊपर गन पॉइंट कर देता है। हानतेजू उसकी ओर देखकर बोल रहा होता है युनसुक। फिर वो पर्सन कह रहा होता है कि तुम कौन हो, तुम मेरा नाम कैसे जानते हो। अचानक से हानतेजू उसको धक्का देता है, उन दोनों के बीच में हाथापाई होने लग जाते है और इसी बीच उस पर्सन की जो गन होती है वो नीचे गिर जाती है। हानतेजू जल्दी से उठता है और गन उठाकर उस पर्सन की ओर पॉइंट कर देता है। उस पर्सन को सांस लेने में दिक्कत हो रही होती है, इस वजह से वो अपना इनहेलर निकालता है और इनहेल कर रहा होता है। वो पर्सन युनसुक ही होता है। फिर वो हानतेजू से बोल रहा होता है कि अगर तुम यहाँ पर आ गए हो इसका मतलब कि तुमने मिनसुक को पकड़ लिया है, लेकिन आज से तीस साल पहले वाला जो मेरा नाम है वो तुम कैसे जानते हो, क्या हम पहले कभी मिले हैं? हानतेजू बोल रहा होता है क्या तुमने हान चुंगू का नाम सुना है? युनसुक कह रहा होता है कि मैं श्योर नहीं हूँ। हानतेजू को गुस्सा आता है और बोल रहा होता है कि तुमने मेरे फादर को मारा और तुम श्योर नहीं हो। ये कहकर वो उसे शूट करने जा रहा होता है, लेकिन आखिरी मोमेंट पे वो अपनी गन दूसरी साइड कर लेता है और सारी गोलियां शूट कर देता है। फिर ऑफिसर वहां पर आते हैं और वो युनसुक को अरेस्ट कर लेते हैं। सेन हानतेजू को बता रही होती है कि युनसुक ने अपनी आइडेंटिटी बदल ली थी और प्रोसिक्यूशन टीम ने इन्वेस्टिगेट किया है कि जिस पर्सन ने युनसुक की बॉडी पे पोस्टमार्टम किया था उसी पर्सन ने इसकी डेथ को फैब्रिकेट किया है। ये बात सच है कि युनसुक उस पुल से गिरा था और उसे गोली भी लगी थी, लेकिन उस टाइम पर उन्हें युनसुक की बॉडी नहीं मिली थी और उन्होंने एक दूसरी बॉडी से इस केस को बंद कर दिया था। उस टाइम पर ओलंपिक चल रहे थे और गवर्नमेंट काफी सेंसिटिव थी इस बारे में, इस वजह से केस को जल्दी निपटाने के लिए उन्होंने ऐसा कर दिया। और जिसने इस केस के एविडेंस को डैमेज किया है वो है डिटेक्टिव जो। उनके अकाउंट में हमें फिफ्टी थाउजेंड डॉलर मिले हैं जो कि मिनसुक के ट्रायल से एक दिन पहले ट्रांसफर हुए थे और उन्हें भी अरेस्ट कर लिया गया है, तो फिर तुम अब रेस्ट कर सकते हो। ये कहने के बाद वो वहाँ से चली जाती है। अगले दिन मिनसुक का ट्रायल होता है, तो फिर हानतेजू कोर्ट के बाहर खड़ा होता है, तभी वहाँ पर सोयुन पहुंचती है और वो हानतेजू के पास जाकर उसकी टाई ठीक कर रही होती है। फिर वो कोर्ट रूम के अंदर जाते हैं और वहाँ पर हानतेजू सारे एविडेंस पेश करता है। एविडेंस देखने के बाद जज फैसला सुनाता है और मिनसुक और युनसुक को डेथ पेनल्टी दी जाती है। रात को हानतेजू अपने घर पे होता है और वो टीवी देख रहा होता है। टीवी पे बार बार वही न्यूज़ दिखाई जा रही होती है मिनसुक की। फिर वो टीवी ऑफ करता है और कुछ पुराने केस की फाइल देख रहा होता है जो कि वो इंसंग स्टेशन से लाया होता है।
और
अचानक से उसकी नज़र पड़ती है एक फाइल पे जिस पे लिखा होता है Insung Cebu police murder case by gangster. हानतेजू file को ओपन करता है और देख रहा होता है कि उसके अंदर डोंगचुल, यूना, नामशिक और योंकी की फोटो लगी हुई होती है।
और
उनके मरने का रीजन होता है कि एक गैंगस्टर की गैंग ने उन पर अटैक किया जिस वजह से उनकी मौत हो गई और जिस दिन उनकी डेथ हुई होती है वो तारीख होती है तीन जून। हानतेजू याद करता है कि आखिरी बार जब वो वॉकी टॉकी में बात कर रहा होता है तो फिर यूना उसे हेल्प के लिए बुला रही होती है और जब वो वेयर हाउस के पास पहुंचता है तो फिर उन चारों को गैंगस्टर ने घेर रखा होता है और वो सारे उन्हें पीट रहे होते हैं। हानतेजू शॉक में होता है और उसे कुछ भी समझ नहीं आ रहा होता। तो दोस्तों यहीं पर खत्म होता है ये एपिसोड।